हालो दोस्तों आज बनाते हैं एक नेरी सिप्टी चौमेन दमला जवाब बनके त्यार होगी आप यह से बना सकते हैं वीडियो वाजकेर के बहराना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है चले स्टार्ट करते हैं इसमें क्या क्या इंगेडिन पड़े हुए हैं लेते हैं की सोया बीन को अच्छी तरह से चॉप कर लेते हैं जैसे मैंने सब्सक्राइब कर लेंगे बारिक से अज़ेकर कर लेंगे ज्यादा पदली नहीं काटेंगे उन्हें ज्यादा मूटी काटेंगे चौमीन में यही मसाला कामाता है यह चौमीन को एकदम लाजवाब बनके त्यार करता है उसके बाद आप काटते हैं हरी मिल्स काटेंगे एकदम बारी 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 चक्को की साहता से इसे बारी बारी काट लेंगे ऐसी हमें सारी इंग्रेडिन को काट डूंगा जितने भी इंग्रेडिन इसमें पढ़ेंगे अभी इसमें एड़ करना है पियाज भी काटना है उसके बाद इसमें एड़ करना है लैसुन भी काटना है पत्तागों भी काटना ह आप वीडियो में लास्ट बन कर देख सकते हैं इसमें क्या गया एक बार जरूर ट्राइए करना बनाकर अब मैं लैसुन काट लूँगा कम से कम 6-7 कली हैं इसको अच्छी तरह से बारी-बारी काट लूँगा उसके बाद क्या काटना है उसके बाद एक काटना है प्याज प्याज पहले से छोड़ा के रख लिया था उसके बाद में इसको बारी-बारी करके चॉप कर लेंगे जो इंट्रेटिंग के कटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैंने यह हरी बेजी टेबल्स है इसकी कटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है जितना ही कटिंग अच्छा करेंगे उतना भी अच्छा चौमीन में स्वाधा आएगा उसके बाद में लेते हैं थोड़ा सा कैविस मतलब पत्ता गोबी पत्ता गोबी को अच्छी तरह से बारिक बारिक चौप कर लेंगे ज्यादा नहीं काते हैं कि पत्ता गोबी इसको थोड़ा ही काटेंगे उसके बाद में चड़ाते हैं कड़ाई कड़ाई चड़ाने के बाद में इसमें डालते हैं थोड़ाशा पानी, गैश का फिलो थोड़ा हाई रखेंगे, उसके बाद में इसमें डालते हैं थोड़ाशा आयल, उसके बाद एक छणी रखते हैं, आयल का ये मात है कि चौमिन पूरी तरह से चपके गे नहीं, चौमिन क इसी में सर्व कर देंगे जाली रखने का ये महत है कि जब चौमीन पूरी तरह से उबल जाएगी तो पानी जितना रहेगा वो नीचे चला जाएगा लगभग मेरी चौमीन पूरी तरह से बॉयल हो चुकी है इसको ढग देंगे 5 मिनट के लिए उसके बाद उठा लेंगे उस नीचे पानी पूरी पूरा चलाजाएगा उसके बाद में उपर से मिला में एक टेबल स्पून ऑयल मिलाने के बाद चौमीन को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे मिस्फ करने के बाद इससे साइड में थोड़ दिर के लिए रख देंगे उसके बाद चढआते हैं करहाई करहाई में डालते हैं दो तेबल स्पून औयल स्थे भाद इसमे दड़का लगाने के लिए छोड़ते हैं लेशन दो तीन कली उसके बाद हरी मिर्स छोड़ देंगे इसमें हरी मिर्स डालने के बाद में इसमें डालते हैं थोड़ा सा प्याज डालने के बाद में इसमें डालते हैं थोड़ा सा थोड़ी सी हरी शोया बीन जो मैंने काटी थी उसके बाद इसमें गाजर एड़ करते है गाजर एड़ करने के बाद इसमें एड़ करते हैं कैवेस कैवेस एड़ करने के बाद इसको अच्छी तरह से भूनेंगे उसके बाद इसमें कुछ नूट्रिला एड़ कर देते हैं शोयबीन जिसे आप बोलते हैं उसके बाद जब पूरी तरह से इंग्रेड अध्पकी हो ज करने के बाद में इसको अच्छी तरह से चलाएंगे इतने इंग्रेडिन पहले मैंने पखाये थे इसी में मिक्स करेंगे उसके बाद कि मच के साहता से अगर शौमिन बड़ी हो तो आप इसे काट सकते हैं कल्चुन के साहता से थोड़ा थोड़ा इसको भूनेंगे अच्छी तरह से भूनने के बाद में इसमें कुछ मसाले एट करना है जिसे वन टेबल स्पून नमक उसका वर वन टेबल स्पून लाल मिर्च ल पूरा शोया स्वास चौमिन में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा तो चौमिन का जो कलर है वो चेंज हो जाएगा एकदम ब्राउन दिखेगी देख सकते हैं मेरी चौमिन लगबग बनके त्यार हुद चुकी है पक भी चुकी है उसके बाद में इसको थोड़ी देर के ल बनके त्यार हुद चुकी हिला जबाब आप इसे जरूर ट्राई करना एक बार वीडियो वाच करके च्ट्राई करना चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना और दोस्तों में सेयर करना उसके बाद में लगते हैं चिमबच काटे वाला उपर से डाल अपने मेरी सीपी बनके त्यार हुद चुकि आप भी ऐसे जरूर ट्राई करना बना कर